हेलो दोस्तों, नमस्कार। अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती एक अपडेट के साथ Guru Ji Classes में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ, अड़सठ हज़ार भर्ती, अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्ती पर एक और ग्रहण लग रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने चल रही अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में रिजवान अंसारी को शामिल करने की जिम्मेदारी ली है। जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट ने अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में रिजवान अंसारी को शामिल करने की जिम्मेदारी ली है। और यूपी टेट में जो गलत सवाल के मुद्दे पर कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है और इसमें रिजवान अंसारी ने भी अपना ऑडियो जारी किया था, वो भी मैं आपको सुनाऊंगा। उससे पहले जो है आपको हेडिंग थी बताना ज़रूरी था। चलिए तो वीडियो शुरू करते हैं।
आगे बढ़ने से पहले गुरुजी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन पर क्लिक करें, उसके बाद तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं।
जी हाँ, तो जैसे कि ये कल 27 जुलाई को रिजवान अंसारी की डेट लगी हुई थी, इसे आप इसमें देख सकते हैं। इसमें इसे कि साफ साफ यहाँ पे डेट मेंशन है कि 27 जुलाई को इसकी सुनवाई थी। तो 27 जुलाई को जो सुनवाई थी उसका क्या परिणाम आया उसका हम बताते हैं। ये न्यूज़ की कटिंग है, थोड़ा सा इसको जी हाँ, तो इसमें देखिए यूपी टेट 2017 गलत सवाल के मुद्दे पर कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। क्या जवाब मांगा है? यूपी टीटी 2017 को लेकर इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती देने वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को यूपी सरकार को नोटिस देकर जवाब मांगा। याचिकाकर्ता के वकील पीठ ने पीठ से कहा, हाई कोर्ट की खंडपीठ के फैसले से हजारों परीक्षार्थियों का भविष्य खतरे में पड़ सकता है। परीक्षार्थियों का कहना है कि चौदह प्रश्न गलत थे, इनमें से चार सिलेबस के बाहर के थे। हाई कोर्ट की एकल पीठ ने विवादित प्रश्नों को हटाने के बाद फिर रिजल्ट जारी करने का निर्देश दिया। इस फैसले को सरकार ने हाई कोर्ट की खंडपीठ में चुनौती दी। खंडपीठ ने महज तीन प्रश्नों को गलत पाया और यह भी मानने से इनकार कर दिया कि प्रश्न सिलेबस से बाहर थे। तो इसलिए यू इसलिए कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। अब जवाब सरकार काउंटर में अपने क्या लगाएगी, अब ये तो आगे देखने वाली बात है। तो अब इसमें रिजवान अंसारी ने जो ऑडियो जारी किया था उसको मैं आपको बत सुनाता हूँ और उसमें उसने काफ़ी हद तक बता दिया है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो जितने भी उसके सुप्रीम कोर्ट में याची बने के गए हुए हैं रिजवान अंसारी के साथ में, वो लोग इसमें अड़सठ इसी अड़सठ हज़ार पाँच सौ में इंक्लूड होने की सुप्रीम कोर्ट ने जिम्मेदारी ली है। यदि केस जीतते हैं तो वो लोग इसी अड़सठ हज़ार पाँच सौ में शामिल होंगे। किस तरह शामिल होंगे, पेपर कैसे होगा, पेपर हो चुका है, क्या होगा, उसकी सारी घटनाएं बाद में बताई जाएंगी। फिलहाल जो ऑडियो जारी हुआ है मैं वो आपको सुनाने जा रहा हूँ। चलिए तो वो ऑडियो सुनते हैं।
साथियों नमस्कार, मैं रिजवान अंसारी हाजिर हूं आपके बीच में आज की सुप्रीम कोर्ट अपडेट के साथ में। साथियों, माफ़ी चाहता हूं, व्यस्तता के वजह से आपके बीच देरी से उपस्थित हो रहा हूं। अभी भी हम लोग रास्ते में हैं, घर नहीं पहुंच रहे हैं, घर के लिए निकले हुए तीन दिनों से हम दिल्ली में हम लोग रुके हुए थे, लगातार तैयारियां चल रही थी। साथियों, आज हमारे और आपके लिए, हमारी टीम के लिए बहुत ही हर्ष और बहुत ही खुशी का दिन है कि हम जिस केस के लिए टेट 2017 के लिए पिछले दो महीनों से लगातार संघर्षरत थे, लगातार प्रयासरत थे। हमने एसएलपी दाखिल की, वापस ली, फिर आए, वेकेशन बेंच में मेंशन कराई, सुनवाई करवाई, कंसीडर करवाया, अपना पूरा वकीलों का पैनल चेंज किया, पूरी सारी चीज़ें जो एक हुआ की स्थितियां थी, जो हमारे सामने जो दिक्कतें थी, उन सबको पार पाते हुए, उन सारी समस्याओं पर विजय श्री पाते हुए हमने विजय की तरफ एक कदम बढ़ा दिया। आज हम लक्ष्य की ओर बढ़ चले हैं, लक्ष्य की ओर निकल चले हैं। अंततः वही लोग जीतते हैं जो संघर्ष करते हैं। जीत उन्हीं की होती है जो लगातार प्रयासरत रहते हैं, और यह हमने और हमारी टीम ने आज करके दिखा दिया। आज हमारा केस बासठ नंबर पे कोर्ट नंबर तीन में था। मदन बी लोकुर और दीपक गुप्ता साहब की बेंच है ये। यह बेंच एक ऐसी बेंच है जिसने दो आर्डर हमारे अगेंस्ट में, हमारे जो फेवर में नहीं है, जिनका सरकार बार बार जिक्र कर रही थी, रणविजय सिंह आर्डर वो लोकुर साहब ने दिया था। एक यूपीएससी का एक आर्डर अभी जो लेटेस्ट हुआ था, रिलीज हुआ है, वो गुप्ता साहब की बेंच ने दिया था। ये दोनों ही आर्डर हमारे खिलाफ हैं। हमने जो हमारी एक सदी हुई रणनीति थी, उसके तहत हमारे विद्वान अधिवक्ता अमित भदौरिया सर को हमने विशेष रूप से सुप्रीम कोर्ट में प्रेजेंट करवाया। उनके माध्यम से ही हमने सीनियर्स की ब्रीफिंग करवाई। सिंह साहब, आर के सिंह साहब का बहुत बहुत आभार, जिन्होंने अपना कीमती समय और कीमती ज्ञान हम लोगों के लिए लगाया, और हम विशेष आभार व्यक्त करते हैं senior most advocate supreme court bar association के पूर्व उपाध्यक्ष वी शेखर साहब का, जिन्होंने इस केस को मेंशन भी करवाया और आज बहस भी करवाई, और उस बहस का जो नतीजा मिला, जो परिणाम मिला, जो हम सोच के कोर्ट गए थे, जितना हमने उनसे कहा था कि साहब हम ये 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 इतना चाहते हैं, उतना उन्होंने आज हमें दे दिया। आज हमारी टीम पूरी तरह से वी शेखर साहब से सेटिस्फाई है, संतुष्ट है आज के इस पूरे के पूरे बहस से। साथियों, हमारे केस से पहले हम कोर्ट रूम के अंदर पहुंच गए थे। कोर्ट रूम बहुत ही स्पीड से केस को फटाफट फाइनल कर रहा था। हमारे केस से पहले लगभग पंद्रह केस ऐसे हुए जो एक एक मिनट भी नहीं टिक पाए, तीस तीस सेकंड भी नहीं टिक पाए कोर्ट में, और कोर्ट उनको खारिज करता हुआ जा रहा था। हम लोगों के मनों में शंकाएँ उत्पन्न हो गई कि दो महीने से जो हमने प्रयास किए, दो महीने से जो हम संघर्ष कर रहे हैं, उसका परिणाम क्या तीस सेकंड या एक मिनट में निपट जाएगा। लेकिन हम धन्यवाद देते हैं वी शेखर साहब का, अमित सर का, सिंह साहब का, कि जिन्होंने एक मिनट जो मिला था हमें, उस एक मिनट को लगभग लगभग पचपन मिनट में बदल दिया। लगभग एक घंटे हमारी लगातार जोरदार सुनवाई हुई सरकार की तरफ से। Senior advocate S R Singh present रहे कोर्ट रूम के अंदर। उन्होंने जो हमें पहले से पता था वो किताबें और वो सारी चीज़ वही लेके आए। हमें पहले से पता था ये क्या लेके आने वाले हैं, पिछली तारीखों में क्या लाए थे। उन्होंने यही कहा कि साहब ये पिछली बार भी विड्रा कर ले गए, उस एक बार और कोई एसएलपी आई थी वो भी विड्रा हो गई इस मैटर पे। कोर्ट को उन्होंने गुमराह करने का पूरा भरसक प्रयास किया। लेकिन जब शेखर साहब ने अपनी बहस में कहा कि हम आपका एक रणविजय सिंह आर्डर है, उसका इस आर्डर में जिक्र है और उसी को बेस बना के डबल बेंच ने आर्डर किया है, हम आपके उसी रणविजय सिंह आर्डर के ऊपर बात करना चाहते हैं, हम उस आर्डर से पूरी तरीके से संतुष्ट हैं। डबल बेंच ने जो डिसीजन दिया है, डबल बेंच ने बोला कि रणविजय सिंह आर्डर ये कहता है कि court is not expert, court विषय का विशेषज्ञ नहीं है, कोर्ट यह डिसाइड नहीं कर सकता कि कौन सा प्रश्न सही और कौन सा प्रश्न गलत है। हमारी मांग पे कमेटी बनाई गई थी और हम इस बात से पूरी पूरी तरह से एग्री करते हैं, सहमत करते हैं माननीय डबल बेंच के उस आदेश से। लेकिन एक तरफ कोर्ट ये कहता है कि हम एक्सपर्ट नहीं है और दूसरी तरफ हमने चौदह क्वेश्चन पे आर्गुमेंट किया था, सिंगल बेंच ने चौदह के चौदह अंक डिलीट कर दिए थे, चौदह के चौदह अंक गलत मान लिए थे और डबल बेंच ने जब हमने चौदह अंक की बात की तो दस अंक उसमें से एक्सपर्ट कमेटी गठित करके उसको एक्सपर्ट को भेज दिया। चार अंक कोर्ट ने वहीं पर खुली पंचायत लगा के डिस्कस कर लिया कि संविधान सभा ने राष्ट्रगान को कब अपनाया था, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है, संयुक्त राष्ट्र में कितने स्थायी सदस्य हैं, मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं। ये चार प्रश्न उसने डबल बेंच ने कोर्ट रूम के अंदर खुली बहस करके उस पर जजमेंट दे दिया कि ये पर्यावरण विषय का प्रश्न है, जबकि हमारा ये आर्गू था एक पर्यावरण का नहीं है। इस पे भी कोर्ट को कमेटी बनानी चाहिए थी क्योंकि कोर्ट नॉट एक्सपर्ट, कोर्ट विषय का विशेषज्ञ नहीं है। आपका रणविजय सिंह आर्डर यही कहता है। हमने उन्हीं के आर्डर से उन्हीं की काट निकाल के रखी। कोर्ट इससे संतुष्ट हुई। गुप्ता साहब ने लगभग 40 मिनट क्रॉस क्वेश्चन पे क्रॉस क्वेश्चन, क्रॉस क्वेश्चन पे क्रॉस क्वेश्चन, वो एक सुई लेके बैठे थे, गुब्बारे में वो छेद करने के फिराक में थे कि किस समय कहाँ पे सुई छुप जाए और सारी हवा हमारी निकल जाए। लेकिन धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद वी शेखर साहब का, जिन्होंने दमदार तरीके से बहस की। बहस का लब्बो लबाब ये निकला कि हमारी जो या जो एसएलपी थी, जिसका डायरी नंबर अलाट था, वो आज एसएलपी में परिवर्तित हो गई। स्टेट को नोटिस इशू कर दिया गया, स्टेट से जवाब तलब कर लिया गया कि इनको क्यों ना चौदह अंक दिए जाए, स्टेट इसका रीजन बताए। जब बात आई कि ये लोग तीस तारीख को रिजल्ट घोषित कर रहे हैं, सरकार के वकील थे वहाँ पे, उन्होंने भी बताया कि तीस तारीख को रिजल्ट घोषित कर रहे हैं। हमने कोर्ट से जब पूरी प्रक्रिया के बारे में बात की तो कोर्ट ने सीधे सीधे बता दिया कि कितने लोग प्रभावित हो रहे हैं आपके, आप कितने लोग हो, एक संख्या पूछनी चाहिए कोर्ट ने। हमने कहा कि साहब, एजी साहब ने डबल बेंच में सीजे कोर्ट में बताई थी संख्या कि अड़सठ हज़ार लोग इससे प्रभावित हो रहे हैं, अड़सठ हज़ार लोग इन चौदह अंकों से प्रभावित होंगे। अगर अड़सठ हज़ार लोगों का रिजल्ट बढ़ जाएगा तो वो इस अगली अड़सठ हज़ार में अपीयर हो सकते हैं। कोर्ट को वो बात बहुत ही ज़्यादा चुभ गई। कोर्ट ने सीधे सीधे नोटिस इशू करते हुए बोला कि जो आपके पिटिशनर हैं वो उनका जो है subject to the writ petition है, मतलब जो हमारे याची हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में जो लोग याची बन के गए हैं, उनके लिए जो भी रिजल्ट आएगा और इनकी सारी जो प्रक्रियाएं हैं वह प्रक्रियाएं subject to the writ petition हैं। हमारे इस अंतिम जो निर्णय आएगा उस अंतिम निर्णय में जितने भी अंक मिलेंगे उन हमारे याचियों को उस इसी अड़सठ हजार पाँच सौ में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने आज जिम्मेदारी ले ली उनको इस परीक्षा में, इस भर्ती में शामिल करवाने की। बहुत बड़ी चीज़ है। दूसरी चीज़, जो भी स्टेट आज की तारीख के बाद नोटिस इशू होने के बाद इस सरकार जो भी कदम उठाएगी, परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय या उत्तर प्रदेश सरकार या हमारी जो और दो पार्टियां हैं, वो जो भी निर्णय या जो भी कदम उठाएंगी वह सा, सारे कदम इस प्रक्रिया के अधीन रहेंगे और कोई भी कदम उनका आ, हमारे इससे अगेंस्ट नहीं जाएगा, क्योंकि यथास्थिति बरकरार रखने का भी आदेश कोर्ट ने दे दिया है। पिटिशनर्स को राहत देने का आर्डर में भी जिक्र आएगा। उन्होंने आर्डर जो लिखवाया है, अभी आर्डर लोड नहीं हुआ है, आर्डर जो लिखवाया है उसमें पिटिशनर्स को राहत देने का भी जिक्र माननीय कोर्ट ने किया है, वो नोट करवाया गया था, वो भी आएगा आर्डर में। साथियों, कुल मिला के आज हम जितना अधिक से अधिक हमें मिल सकता था उससे अधिक मिल गया, कुछ भी ऐसा नहीं छूटा जो हमें आज मिल सकता था और न मिला हो। साथियों, अब टेट 2017 का बंडल माननीय सर्वोच्च न्यायालय में खुल चुका है। अगली बहस में हमारे पास कुछ ऐसे साक्ष्य हैं, अगर वो साक्ष्य हमारे सर्वोच्च न्याय उच्च न्यायालय लखनऊ खंडपीठ में होते तो हमें सर्वोच्च न्यायालय तक जाने की नौबत नहीं आती। वो साक्ष्य अब हमारे हाथ लग चुके हैं। बंडल जब खुलेगा तो कमेटी में जो कमेटी ने दिया है, हमारा अगला आर्गू है कि कमेटी ने जो बताया है कोर्ट ने वो नहीं दिया जो कमेटी ने कहा। कोर्ट कमेटी कह रही है कि हे पिता पे संबोधन चिन्ह होना चाहिए, वही कमेटी ने साक्ष्य लगाया जो साक्ष्य हमने लगाया था। मानसिक उद्दीलन प्रतिमान में कमेटी ने वही साक्ष्य लगाया जो साक्ष्य हमने लगाया था, लेकिन कोर्ट ने वो उन प्रश्नों पे हमें अंक नहीं उपलब्ध करवाए। कुल मिला के हम आज बहुत अधिक मजबूत स्थिति में आ गए हैं। हमारा और आपका, हमारी पूरी टीम का और हमारे पूरे पेटिशनर्स जो हमारे जो याची हैं, उनका भविष्य आज पूरी तरीके से माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने सुरक्षित कर दिया है। साथियों, इस बीच हमारी टीम ने आपसे कोई भी जानकारियां, कोई भी बातें शेयर नहीं की। हम लगातार जमीन के अंदर रह के काम करते रहे, क्योंकि हमने सुना था कि चाइना के अंदर एक बांस पाया जाता है जो छह महीने जमीन के ऊपर केवल चार इंच निकलता है, रोपने के बाद वो चार इंच का होता है और अगले छह महीने के अंदर वो बांस साठ फीट ऊंचा जाता है। साथियों, वो छह महीने जो चार इंच निकला था, लोग कहते हैं कि वो अगले छह महीने में साठ फीट का हुआ, लेकिन हमारा मानना है कि वो जो पिछले जो पहले वाले जो पहले वाले जो छह महीना थे, उन छह महीनों में वो नीचे की तरफ बढ़ा था, जमीन की तरफ बढ़ा था, जड़ों को मजबूत किया था, तब वो साठ फीट ऊंचा हुआ। साथियों, हमने दो महीने जो संघर्ष किया वो हमने जड़ें अपनी मजबूत की, हम नीचे की तरफ बढ़े और आज हम पूरे तरीके से कमांड करते हैं इस केस के ऊपर। पूरी तरीके से केस हमारी आज की तारीख में मुट्ठी में आ चुका है। ये जवाब है उन लोगों का, उन लोगों के लिए जो बराबर फेसबुक पे और व्हाट्सएप पे, सोशल मीडिया पे कमेंट करते रहते थे कि अब टेट 2017 का कार्यक्रम खत्म हो चुका है, टेट 2017 खत्म हो चुका है, अब इसमें कुछ नहीं होने वाला। जवाब है उनके लिए माननीय सर्वोच्च न्यायालय का और मदन बी लोकुर साहब सीनियर जैसे सीनियर बेंच का ऑर्डर जो अपने आप में पूरे हिंदुस्तान के अंदर मिसाल बनता है। मदन बी लोकुर और गुप्ता साहब की बेंच से दिए हुए ऑर्डर को पूरे हिंदुस्तान के अंदर नजीर के तौर पे पेश किया जाता है। साथियों, आज उसी बेंच से हमने, हमारे स्थितियां हमारे फेवर में नहीं थी, हालात हमारे फेवर में नहीं थे, फिर भी हम लगातार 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 संघर्ष करते रहे और आज की तारीख में हम वहां पहुंच गए हैं कि फिर से हमें अड़सठ हजार पाँच सौ भर्ती रूपी किला दिखने लगा है। और जो ट्रेन इलाहाबाद से चल के बहुत ही तेज रफ्तार से जा रही थी दिल्ली स्टेशन पे, वो आने वाली है और उसको हम वहां पे रोक के उसमें अपने साथियों को एंट्री करके आगे बढ़ाएंगे। साथियों, आपका जो भविष्य है, आपका जो आने वाला स्वर्णिम फ्यूचर है, उसको सुरक्षित करने के लिए हम हमारी टीम को, हमारी टीम के उन कमांडोज को जिन्होंने अपने नाम को गुमनामी में रखते हुए रात रात मेहनत करके बिना खाना पानी खाए अपने घर से पाँच पाँच सौ सात सात सौ किलोमीटर दूर रात रातों का सफर करते हुए हमारे साथ में कंधे से कंधा मिला के संघर्ष करने का और फाइलों को उठाने का काम किया, हम उनके जज्बे को सलाम करते हैं। साथियों, उनके जो एहसान हैं उनको शायद ही हम अदा कर पाए। उन्होंने तो हमें खरीद लिया। हम आज अगर संघर्ष कर रहे हैं तो हमारी टीम के उन कुछ चंद जाबाज साथियों के लिए जिन्होंने हमें शुरू से सहयोग दिया और आज भी वो हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं, हम उनके इस परीक्षा में पास होने तक संघर्ष कर, कर रहे हैं और करते रहेंगे।
साथियों, पूरे प्रदेश में इस समय एक एक माहौल है अड़सठ हज़ार पाँच सौ में कट ऑफ़ को लेकर। कट ऑफ़ का जो अभी आदेश सिंगल बेंच का जो आया है, उससे कहीं ना कहीं अगर वो आदेश आगे प्रभावी रहता है तो कहीं ना कहीं मैं स्वयं उस आदेश से प्रभावित हूँ। और इस मामले को लेकर हमने हमारे विद्वान अधिवक्ता अमित भदौरिया सर से पूरी बात कर ली है। हमारा उन कटाफ पीड़ित साथियों से भी अनुरोध है कि आप लोग अभी कोई भी तरीके का जल्दबाजी में कोई कदम ना उठाएँ। हम एक कुशल और सधी हुई रणनीति बना रहे हैं। हमें बहुत अधिक इस मामले में फ़ोन ना करें। हम जैसे ही हमारी सदी रणनीति पूरी आ जाएगी, हम वो रणनीति आपके सामने खोल के रखेंगे। मायने ये नहीं रखता है केस करना, मायने ये रखता है कि केस को आपने कितनी दमदारी और कितनी मजबूती के साथ में तैयार किया है। केस फ़ाइल करने वाले नहीं जीतते हैं, केस पे तैयारी करने वाले ग्राउंड लेवल पे उतर के उन पॉइंट्स को बारीकी से उन बिंदुओं का जो काट निकालना जानते हैं और जूझना जानते हैं, लगातार संघर्ष करना जानते हैं, अंततः अंततोगत्वा वही कामयाब होते हैं। साथियों, हम हम आज हमने जो किया उससे हम और हमारी टीम पूरी तरीके से संतुष्ट है। हम किसी के प्रति जवाबदेह न थे न हैं, क्योंकि इस केस में हमने वी शेखर साहब जैसा बड़ा चेहरा उतारा, अमित सर को लखनऊ से लेकर गए, आर के सिंह साहब जैसे मोस्ट एओआर को हमने एंगेज किया और आप सभी जानते हैं, पूरा प्रदेश जानता है इस आज की सुनवाई के लिए हमने कभी कहीं पर भी एक पोस्ट चंदे को लेकर किसी से नहीं कि हमने किसी से भी इस सुनवाई के लिए पैसा नहीं दिया। पैसा हमारी टीम ने कैसे मैनेज किया वो हम जानते हैं, क्योंकि केस हमें लड़ना है, हम केस को अपना समझ के लड़ रहे हैं। हमें इस परीक्षा में पास होना है, हमारे उन टीम के जुझारू कमांडोज को पास होना है। गंगा बह रही है, आप उस गंगा की धार के सहारे सहारे बहुत से लोगों का कल्याण, ग्यारह हजार लोगों का कल्याण अब तक हो चुका है और अभी ईश्वर जानता है कितने लोगों का बाकी है। बातें बहुत सी हैं, बहुत से अंदर आग धधक रही है, जो लो, आप लोगों के माध्यम से बहुत से लोगों ने जो कमेंट किए, हम उस पर नहीं जाना चाहते। जो भी चीज़ें होंगी हम विस्तार से आपको अवगत कराते रहेंगे। उतना ही जितना आप तक जाना चाहिए, जितना लोगों को पहुंचना चाहिए, उतना हम आपको जरूर बताते रहेंगे। बहुत सी बातें अभी भी ऐसी हैं, अगर आपको दिखा दी जाए, बता दी जाए तो जो, जो भी थोड़ा बहुत भी जानकार है वो ये बता देगा कि टेट 2017 को अब कोई नहीं हरा सकता है। ऐसे साक्ष्य, ऐसे अकाट्य साक्ष्य जिनके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के बहुत बहुत बड़े बड़े आदेश और बहुत बड़े बड़े न्याय हुए हैं और आदेश बदले गए हैं, ऐसे अकाट्य साक्ष्य आज की तारीख में हमारे पास मौजूद हैं, जिनका कोई भी काट, कोई भी तरीका है ही नहीं, कोई एक्सपर्ट कमेटी भी उसको चैलेंज नहीं कर सकती। वो हम अगली सुनवाई पे माननीय सर्वोच्च न्यायालय को पेश करने वाले हैं। साथियों, शेष विस्तार से बाद में जानकारियां तो बहुत सी हैं, हम आपको अवगत कराते रहेंगे, लेकिन अभी तक के लिए इतना काफी है कि सरकार को नोटिस इशू हो चुका है, यथास्थिति बरकरार रहेगी। हमारे पिटिशनर्स को इस अड़सठ हजार पाँच।
सौ में अलाउ करने की ज़िम्मेदारी माननीय सर्वोच्च न्यायालय, माननीय मदन बी लोकुर और दिलीप दीपक गुप्ता साहब ने ले ली है। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, हमारी टीम का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। आपके संघर्ष का साथी रिजवान अंसारी, जय हिंद। साथियों नमस्कार, मैं रिजवान।
तो ये जैसे अभी आपने रिजवान अंसारी की आवाज़ सुनी, इसमें उसने अपने पक्ष जो भी सुप्रीम कोर्ट में रखे और जो भी बताए उसने बता दिए। मैं रिजवान अंसारी से ज़्यादा इत्तेफाक नहीं रखता, उसकी बातें ज़्यादा नहीं लेता गहराई से। फिर भी अगर सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है तो सरकार को जवाब देना पड़ेगा। अब चलिए देखते हैं आगे क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट क्या आगे फैसला सुनाएगी, सरकार क्या जवाब लगाएगी। इस तरह के सारी जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को ज़रूर देखते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिन लोगों ने नहीं नहीं किया है, और ये ये ज़रूर।